बिसमिल्दाइब रभान रहीं, इस रेलेवेंट कॉस्टिंग का हमारा टॉपिक चल रहा था और रेलेवेंट कॉस्टिंग के अंदर आज हमारा कुछ सवालात करेंगे और इसके बाद ये चांप्रीट आउट हो जाएगा हमारा रेलेवेंट कॉस्टिंग के अंदर आज हमारा कि अंदर मतलब यह जो अपके बाद आपके अ देवेंट को अज़ा पास पॉरभान काॉस्ट के अंदर इस प्रोजेक्ट के अंदर आपके पास decision making के अंदर ये point आता है relevant costing का जो characteristics है वो direct attributable cost है वो तमाम cost जो के उस direct project यानि new project पे जो भी assign हो रही है that is called direct attributable cost अगर उस नए project की वज़ा से कोई नई incremental cost लग रही है that is called incremental cost for example आपने कोई एक घर जो है या कोई campus जो है आपने rent पर दिया हो था उसका 10,000 रुपे या 20,000 रुपे महिने का electricity का rent bill आ रहा था और आपने उसके first floor पे कोई और नहीं चीज़ start कर दी तो अब आपका जो bill जो है आपलिफ्ट होके 10,000 रुपे से 15,000 रुपे हो गया तो जो 5,000 की जो incremental cost है वो relevant cost बनेगी उस नए project की उस पांच जार की cost को आप पुराने project के उपर assign नहीं कर सकते हो इस तरह से वो जो नए project आपने start करा है बच्चे उसके उपर जो जितने भी आपने टीचर्स हाइर करें कोई staff नहीं हाइर करा है जो directly सिब उस project पर ही काम करेगा उसका पुराने project से काम नहीं है एक student ने बड़ा अच्छा सवाल किया था कि sir अगर कोई ऐसा बंदा जो दोनों projects पर आपके काम कर रहा है तो फिर आपने उस जो MA1 के अंदर पड़ा होगा पॉर्च्मेंट जाद है उसी दाना से allocate करा होगे यानि allocation करके कि किसको वो percentage ज्यादा दे रहा है लेकिन अगर directly वो उसी पर दे रहा है तो आपको वसे सर इसके अंदर हमने एक opportunity cause भी पड़ा था आप जो नया project start करने जा रहा हो उसकी वज़ा से कोई अगर आप sacrifice कर रहे हो कोई income आप क्या कर रहे हो sacrifice कर रहे हो तो that is called opportunity cause वो भी आप उस नया project की वज़ा से कर रहे हो for example अभी तक first floor आपने rent पे दिया हो था 20-30,000 रुपे पे rent पे दिया हो था तो वो 20-30,000 रुपे का जो भी rent था वो खतम करके आपने खुद उस first floor पे पूरा campus start कर दिया अब वो देखा जाएगा कि आगे उसका क्या overcome आता है और उसका क्या result आता है लेकिन अभी आपने लेटिस्ट यह है कि आपने 15,000 रुपे का sacrifice दिया है कि आपने फौरान घर खाली कर वा लिया महुत सारे लोग यह भी तो करते हैं आज सक rental properties के ओपर काम कर रहे थे लोग एक बंदी जो है salary आपना office start कर दो अब अपना office start करना है तो खुद जब rent पे जगह लेने के लिए निकले तो लाक लाक रुपे की जगह मिल रही है किसने का यार जो घर बंद है इसको तुमने जो इसको घर बना दो कि तुम्हारे ताहिर विला से इदर से street हम जाते है 600-800 घर सके जितने भी main पटी है तो सारी commercial होती जा रही है सारे offices बंदे जा रहे है था तो residential ना किसी जमाने में कोई भी यह आपकी जो main यह ताहिर विला इवाली में पटी बता रहा हूं आप देख लो क सबने घर के इंदर जो है इदर आपके पास जो है समझ लो के एक यूनिवर्सल केमिकल इंडिस्ट्री यूसी आई का head office के दर बना हुआ है ताज आई के बिल्कुत बराबर में हमारे cousin गए बहुत बड़ा काम दा है शारे फैसल पे इदर इन्होंने जो है दस पंदा बीस क देना था यानि क्या करा पदर चला वो पहले से घर था इनका इन्हों रेंट पे दिया था अब उसी के अंदर इन्होंने पूरा IT और ये और purchase department और sales department सारे बना दिये तो अगर देखा जाए तो उनको ये रेंट sacrifice करना पड़ा होगा जो भी मिलता होगा XYZ जो भी है whatever must be a cash flow cash flow के form में होना जाए relevant cost do not include या तक लो कि आपने वो जो प्रोजेक्ट सार्ट करने से पहले जितनी भी cost लगा ये past cost sun cost वो उस प्रोजेक्ट में include नहीं होगी committed cost जो है आपके पास नहीं आईगी educated cost नहीं आईगी या आपका भी theory के हम सवाला दे लेंगे तो आप ये द definition थी regarding relevant costing अब आया इस चेंदर relevant cost for material तो इसमें बुलने कि अगर material आपका regular use का है तो yes तो इसकी replacement cost आज की cost में को जो उस material की replacement पे जो material आएगा वो आजाए या कोई substitute अख्तियार कर लिया उसकी cost जो है वो relevant cost बन जाएगी अगर वो regular use का नहीं था यानि शादर नादर use होता थ वो material use हो रहा है जो हमें नय order मिला है तो वो no तो फिर opportunity cost के अंदर आ जाएगा कि higher off इसमें जो भी higher होगा उसको लेके जाएंगे scrap value या फिर आपके पास benefit from alternate use सारी चीज दीव होती है सवाल सबसे पहले तुम खुद पढ़ोगे इसके बास तुम उसका जबाब दोगे सबसे पहले before further moving to the next point ये आप लोग हैंडाओ आज आपके physical class भी start होगी तो आप लोग यह है ये हैंडाओ दे तो पिटा सारे classes वालों वजीवे थे जिते भी chapters हुए हैं उसका हमारी classes हुए हैं ये जिते भी chapters हुए हैं हुए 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 झाल झाल यह आपनों को हैंड आउट जो है झाल यह वाले इसका एक word की document आपको आज बेरूंगा तो इसके अंदर आपके पास शुरू में आपने ही यह होज की दिसने हैंड आपको हैंड तो इसके अंदर आपके आपकिवास यह है यह लिमिटिंग फेक्टर रैंकिंग बनानी थी जो प्रोडिक को रैंकिंग लिए एक्स्ता कॉस में सबसे कम से कम लग रही हुसकों बनवा लेंगे और जिस महंगी कॉस है वह खोद बनाएंगे में को बाई लिमिटिंग फेक्टर यह आगिया अपके बास यह मुल्टिपल चॉइस कोईश्टिन्स है लिमिटिंग फेक्टर जो बटा आपके आपके पास जो है में टू की आपकी क्या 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 आपके लिमिटिपल चॉइस कोईश्टिन्स यह इस अवालत जरह देखो जल्दी से भई कर लिए ही सारे सारे हो गए देख रो जुनेद कौन है जुनेद पास चरो पास लेखो लेखो आपकी बड़ गए आप क्या आप गिंद भिज्व जो अपराँ जो कि पाई सने हम औरे लोता है झाल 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 ठीकिल्ट कोस्ट ठीक है ठीक है यानि इसमें से आपने कौन कहुंक juicy कोस्ट है जो कि आप considered करते हो रिल्लीमेंट कोस्ट के साथ तो इसके बाद future and unavoidable and incremental cost differential cost है तो में ख़लत है अनवाइडेबल हमने कहीं पर भी नाम नहीं सुना था यह आपके पास कहीं पर भी नाम नहीं सुना था इसके अंदर हाँ future cost सारी relevant cost जो है आपके future पर ही रिलाय करती है और आपको बताया था कि सारे decision making होता ही future base के उपर है और incremental cost हमने इसकी definition में पढ़ा ही था differential cost के अंदर भी हमने पढ़ा था तिसके मेरे खाल से आपके वास answer जो हो गया C answer हो गया इसका which of the following is not a relevant cost for decision making इसमेंसे आपने कौन सी ऐसी cost है जो के relevant cost से relate नहीं करती है या not relevant for the decision making जो आपने पढ़ी थी opportunity cost हमने पढ़ी थी incremental cost हमने पढ़ी थी differential cost हमने पढ़ी थी committed cost हम जो है उसको हम decision making में आपके पास relevant cost के अंदर नहीं देते है number third में आजो you are currently employed as a management accountant in an insurance company you are contemplating the starting you a new own business आपने क्या करा अगर कभी own business लिखा वाए बच्चे या आप एक job छोड़के दूसरी job पर जा रहे हो or the switching the job याद आपके आप sacrifice करते हो यानि कि आपके वास opportunity cost आती है बच्चे इसका right answer आपके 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 हो गया D यानि opportunity cost है इसमें कौन से related opportunity last alternative for gone last best alternative for gone for the su is considering starting a new business he has already spent 5000 market research and intend to spend a further 2000, in the assessment of the relevant कास्ट तो बी डिसेशन तो सेट अप इन द बिजनेस वाट आर दा मार्केट रिसर्च कास्ट कंसीडर तो बी पांच जार रुप तो ओरिजिनली लग चुके हैं लेकिन यह कंसीडर के अधार है के मजीद और दो अधार रुपे और मजीद स्पेंड होंगे आपके अभी वो रिसर्च कंप्रेट नहीं हुई है या अभी तक जो है कोई डिसेशन पर नहीं आए हो तो अभी आपको मजीद जो है कुछ सर्वे करना बाकी है इसको पर शायद मैंने आपको एक्जेम्बल ली थी कि अगर आ अधर फोरो जाते हो तो आछ आप घर के लोकेशन सबसे पहले मैऊटर करती है इस जगह पे ले रहे हो फिर आप इसको जो 2 तीन मरता जब तक कि वीजडेनलो कहा जाता है कि जब गर ले रहे हैं या कोई इंडस्ट्री या कोई फैक्टरी खरीद रहे हूँ तो जो अनर अदरात हैं आर जो अ पुराने लोग हैं जो भीकोंै हैं, दो वन ERIC हमें ढूनर ... जो पर वहें हम को दो असको 4, 5 मरतबह द liberty जो है, ताइमिंग में जाके देखते हैं , के बाद वो इसका इतना बड़ा कैपिटल एकस्पेंडिचर का जो है वो एक डिसिशन लेते हैं तो आपके पास जो है वो नमबर फोर्ट के अंदर आपके पास आंसर आगे था मेरे खलते पांच सार संग कॉस्ट होगे थी और दो हजार आपके पास क्या होगे थी इंक्रिमे कॉस्ट रूपीस 45,000 कितन था और जिली इज्ट वारज़ंडिचर करिवाए जाय तो वो कितने का बिक जाएगी यह करा था जरद एग लो तो आपके साधे साथ दाध़ आगे है ना और स्क्रेफ वैल्यू कितनी आ लिए दी बाराध़ आगे लिए लेने का बोला था शायद दसदर दसदर ही आगई लेकिन हाई रॉफ लियन हाई रॉफ लेना किया था अप्षन में डिका बता है आपके हाई रॉफ था ना डारल काश़र, तो मnis कॉन्सक्राइबूरर, दध्यूर्स कर पादा है? आपने 12500, your company regularly use material X, regular use का है, yes, अगर regular use का है, तो फिर आपके आपके उदर no वाले option पिल जाना ही नहीं है, सबसे पहरी बात ही है, and currently has an inventory 500 kg of which it paid $1.50 two weeks ago, 500 kg पढ़ी भी थी और पंदरा सो रुपए आपने, of which it paid $1.50 two weeks ago, पंदरा सो रुपए की आपने इन्वेंटी दे थी, 500 kg, if this were to be sold as raw material, it could be sold today for $2.00 per kg, अगर आज बेची जाए, अच्छा हमने पंदरा सो रुपए की जो ली है, ये इन्वेंटी आज से पहले, तो मेरा सवाल ये है, कितना 500 kg ली है ना, तीन रुपए पर केजी होगे है मेरे रखल से, हाँ, पंदरा सो को, पंदरा सो से डिवाइड करना तो कितने रुपए केजी आगया, तीन रुपए पर केजी आगया, और वो बुल रहा है कि आज इसी सूरत में हम इसको बेचे हैं तो मेरा सवाल ये है, तो मेरा सवाल ये है, कि पांसो केजी तो मेरे खाल से आज पढ़ावाई है, और सो केजी हमें ज्यादा लेना था, मतलब हमें टोटल कितने केजी कि जो नया प्रोजेक्ट आया है, हमारे पास टोटल कितने आपके पास आ रहा है सवाल में, शेसो था ना मेरे खाल दे, तो आपके पास 600 को आपने किससे मुल्टिप्लाई कर दिया, 3.25 से ने ये कुछ सवाल में, देख लेना था, देखो, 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 मुल्टिप्लाई दो करो यार, पढ़ लाए इसके सवाल में, देख लेना था, भाई सीरे शिरू, 1950 आ रहे था, पढ़िजबर खार, पम देखो, आपनी था, वो ये हो रहा है कि आपके रेगुलर यूस्मेर, आपके रहे है तो हाच मार्य, existing जो इतने भी जो order जो कैसे पूरे होंगे हमार पास वो जो regular use का नहीं होगा तो उसमें से scrap value लेंगे अगर आपके regular use के अंदर है तो replacement cost लेंगे आपके बास इदर से बात start होती है हूँ के raw material आपका regular use का है इदर देखो जरा भाई अगर आपका raw material जो है आपके पास जो यह raw material है सबसे पहली line में लिखावा है कि वह आपके regular use का था yes या no है आपके पास आपके अगर no होता है तो आपके opportunity cost में higher off में जाता है scrap value या यह rule है अगर regular use है तो आपके replacement cost में जाती है और आज की replacement cost कितनी है three point और आपको कितने kg की ज़रूद है six hundred kg multiply by three point तो 1950 आ रहा है बटा यह सवालाद हमने करे वे मुझे याद पढ़ रहा है इसके अदर seven के अंदर ज़रा देख लो दो तीन और सवाला देख लो इसके अंदर एक labor वाला ज़रा देख लो इसके बाद हम next chapter start करेंगे x limited has five hundred kg of material के इन इंवेंट्री फॉर विच इट पेड 2000 वो तो इसने का option दिया है पिटा के घजार लेंगे तो हमारे हमें पड़ा तो three point two five में है यानि supplier ने तुम्हें यह बोला है कि आप कमस कम एक हजार kg लोगे तो अगर हम जुनेद उसमें से परती कि यार आपके इस order की वज़ा से मुझे पूरा यह खरीजना पड़ लाए इसकी बहुत आसान सी example है यार कि आपको डॉक्टर ने लिखके दिया कि यह वाली medicine जो है आप सिफ दो मरताबा कहा होगे आपको यह दो tablet की जरूरत है और जब आप medical store वाली के बाद गए तो आपको यह दो आपको लुज बें मेरे खाल से नहीं मिलती है लेकिन अगर आपको जो strips वाली हो तो वह आप कार्ट के दे देते हैं वह पांच है और इसके अंदर भी doctor यह बोलता है कि भाई यह पूरा आपको आपको कोर्स करना पड़ेगा एंटिपायिटिक के लिख से बा पर वेच इट पेड टू थाओजन था मैटीरल इसनो लांगर इन इन यूज इन दे कंपनी दे कुड बी अगर आपने एक रॉट्ट आपको पर केजी का बिक्र है वह बहुत दिन ओगए अब यूज नहीं हो रहा वह आपने अपने काहँ पर जो है गोडाउन में रख दिय और पदा चला वो पड़े पड़े 1.50 पर केजी का बिक रहे वही रौ मटियल जो लाखो रुपे का करोड़ो रुपे का लिया था वैसे तो एक बात तो कॉमन लिया आज के रैपिट जौर के अंदर कोई भी अपने काम से हटकर कोई एक्स्टा उल्टा सीजा काम लेता ही नह अब तुम केटरिंग वाले के पास से लिए तो उसकी स्पेशलाइज़ेशन उससे हटके कोई डिश बनाने का बुलोगे तो बोलेगा नहीं यार अभी तो यह है नहीं कारी करनी है किसी और से बनवाना पड़ेगा क्या है आप उसको फोर्स पुली अगर बोलतो गया यार यह आप बेतर होगा किसी और से बनवालो अगर मुझे बोलोगे तो मैं इतने में बना के दूंगा और वो भी डेफिनिटली वो किसी बारवाले से बनाएगा खुद तो वो ट्राइ करेगा भी नहीं क्यों वज़ा उस स्पेशल डिस्ट के लिए तुमें एक लेबर असाइ अब ओडर से दो थीन के लोग आया अल्ला माप कर रहे है चार के लोगा तो हाडली यह जरूरी है कि आप इसको इस तरह से टाटा बाइबाइ कर दोगे क्या अभी तो इसका काम है ही नहीं आपके पास X-Limited is considered taking on a single special order which will required 800 kg of material K X-Limited is considered taking a single special order, special order मिला है The current purchase price of material K is 5 per kg अब जो current material की जो price चल लिए हो कितने रुपे में चल रही है अच्छा हमने कितने का लिया था बच्चे 500 kg लिया था 2000 रुपे पे तो यह मेरे खाल्च हो गया 2 रुपे ना 2000 को divide करोगे 4 रुपे ना 4 रुपे पर kg बच्चे 4 रुपे पर kg लेकिन आज की दौर में अभी जो है तो बापको कितने का लिया रही है in the assessment of the relevant cost of the decision to accept the special order what is the cost of material k what is the cost of material k what is the cost of material k हा भाई no longer use material आके बास जो है वो regular use का है no opportunity cost में higher में जाएगा higher में जाएगा तो आपके scrap value है या value in use ना यहीं कवादा न इसके scrap value कितनी ही लग रही है ज़रा बताना ज़रा देखना कितनी ही लग रही है 1.5 तो 500 kg हमारे पास था 1.5 से multiply करा बच्चे 750 यह हो गया लेकिन मेरा सवाल है मेरा खाल चे 800 kg की जरूरत है देखना ज़रा तो 300 kg और हमें बहार से अभी लेना पड़ेगा हमारे पर तो पड़ा है ही नहीं अगर इस special order को ओप करना है तुम्हें तो वो जो 500 kg है तो वो तो चलो हम अपने scrap value से higher off पे लगा देंगे उस order को complete करने के लिए मजीद 300 kg की जरूरत है फाइफ तरीजा बच्चे 15 ना पंदरासो और साथ सो पजास को जमा करना ज़रा बाइस सो बाइस सो बाइस सो बचास आपके पास आ गया अब देखो अगर वो टोटल कॉस्ट मांगेगा इसके अंदर मिज़ अच्छी ना याद है तो इसका answer होता बाइस सो बचास कोई दो राय नहीं है इंक्रिमेंटल कॉस्ट जो लग रही है वो पंदरासो की लग रही है और जो आपके अपर्चनिटी कॉस्ट है वो कितनी लग रही है साथ सो पजास बेटा एक इसके अंदर आपके अस लेबर का आया था मेरे खास से कुस्ट नमबर आपके पास 11 देखना भाई देखना 11 करवाय था लेबर वाली इस दिस्ट होगे था यह भी होगे था देखलो यह लास भाई अपनी इस लांचिंग अन्यू प्रोडक इन ओर तो मैनेफ़ेक्टर दिस न्यू प्रोडक तो ताइप आपस अप लेबर आपको एक चाहिए बच्चे इसके लेबर के कितने चाहिए दरा बताना फाइव आर्ज है और वो कितने रुपे के मिल रहे हैं बिचा हम उसको पैसे देए दस पर आप शुट री वर्क अन्दा न्यू प्रोडक का रिप्लेस्मेंट वुट हैव तो बी आप्टेन एट रेट आप हमता परानी लेबर 10 रुपे के साफ से मिल रही है कोवीट की वयशते है इतनी अनप्लॉइम्त हुई कि लोग हमें नौ और परार के साफ से भी काम करने के लिए देने के लिए तयार हैं हमारी एक्जिस्टिंग जो लेबर है वो तो हम उसको 10 रुपे पर आर के साथ से दे रहें पुराने लगे वे ना 10-20 साल से लगे वे मार्केट के सर्वे भी नहीं करा कोई मिला वज़ा जब सारी लेवर है हम क्यों पंचाइट करें क्यों ने इंटर्विव ले यह तो नया उप्शन आया तो नई लेबर का ज़रा सा हमने क्या करा इंटर्विव लिए लिए तो पता चला मालूब हुआ 9 रुपे पर आर के हसाब से भी काम करने के लिए तयार है बच्चे तो अब ज़रा होड़ से सुनो मेरा सवाल यह आपके पास जो 5 आर्स का जो नया जो 5 आर्स के उपर काम होगा ना 5 नहीं जा 45 अच्छा फिर क्या बुल ले फोर दर वर्क विच वोड अधर वाइस बी डन बाई दा स्केल इंपलोई और बुल ले अब ले दा करन रेट आफ सेमी स्किल वर्कर इस फाइव पर आर अच्छा उपर कितने चाहिए आपको उसके लिए सेमी स्किल के लिए और वो कितने में मिल रहा है भाई वो 5 दो परार के हसाब से मिल रहा है कितने वह बच्छे है टोटल कीजेगा दरा 70 is the right answer वही सहीम है बच्छे थी एक बात है ना जैनन बात तो क्लियर है ना अगर आपको कोई नया ओर्डर देने आ रहा है उसने आप से बाइफर्गेशन मांगी कि या लेबर के तुम कितने पैसे लगा रहे हो आपने बोला यार पांच घंटे जो है स्किल लेबर की जरूद है और पांच घंटे सेमी स्किल लेबर की जरूद है सब्स करो कस्टमर को भी अवेर था मार्केट से आपने अपनी एक्जिस्टिंग लेबर वाले पैसे उसको बढ़ाए दस रुपे बुला यार मार्केट में तो नौ रुपे पर आर के हसाफ़ से काम चल रहा है आप दस रुपे पर आर क्यों लगा रहे हो अच्छा ये तो छोटी एक्जेम्पल है इसको अगर तुम वाइडर एक्स्पेंट पर देखो यानि पांच लाक आर्ज का काम मिल रहा है पचास थार आर्ज का काम मिल रहा है हर एक पर एक एक रुपया दो दो रुपया आपने ज्यादा लगा दिया अपने पुरानी प्राइस को देखते हुए तो इसकी वह रैलेविंट कास्ट तो नियु हुई ना बच्चे आपको वो नए और्डर के लिए नया सारा एवैलुवेशन करवाना पड़ेगा सबसे पहले बंदा क्या करता है वो एक अलग बात है वो एक अलग बात है कि आज कल हमें पता है कि हर कोई नई चीज जो भी लेने जाते है वो पहले से ज़्यादा महंगी मिल रही है इंफलेशन ड्यू टू इंफलेशन रेट हमें पता है जो रौ मटिरियल हमारे पांच रुपे का पड़ावा है डेफिनिटली आज मैं दो तीन चार महीने बाद लेने जाऊंगा तो मुझे वो साथ रुपे पर केजी के हिसाब से ही मिलेगा बहुत ही रियर केस है कोई एक्सेप्शनल केस है कि वो पांच रुपे वाला रौ माटिरियल आपका चार रुपे का हो जाए वैसे तो 99 परसंट चांसे थे कि बड़ ही जाता है तो जब उसकी relevant cause बना रहे होते न अच्छा इसके लिए बागादा survey के लिए relevant cause निकालने के लिए बी तो survey की ज़रोज होती है कौन आपको बार बार सब चीजों की rate बताता रहेगा अपडेट करता रहेगा बागादा आपको overtime देना पड़ता है जाए F7 में जाओगे एक चीज एक बात निकली है ज़र समझाने के लिए शायद F3 में भी उसका आएगा आप revaluation करते हो यानि asset को revaluate करते हो non current asset को यानि मिसाल ले रहो तुम जिस घरों में रहते हो तुम जिस घरों में रहते हो आज वो दो करोड का हो गया है इतने को प्रॉपटी की वैलियू इतनी बूम हो गई inflation हो गया population बढ़ गई जो भी है यह जो आपने तो खेर state agency वाले से बोलके rate लगवा लिए कि यार मेरा घर कितने का बिकेगा 120 गस का यह वो है होए याद रखना companies अपनी non current assets की जो evaluation करवाती है इसके बागादा शारे फैसल में लाइन से सारे यह offices बने में पांच पांच आर्टा दस दस लाक रुपे लेते हैं valuation देने के मैं थोड़ी value बता सकता हूँ कि तुम्हारे जो प्लांट लगावा है side area में automatic plant जो आज से तुमने दो या धाई या तीन साल पहले पांच करोड का लिया था वो तो इसके experts ही अलग होते हैं उनको पता होता है कि depreciation कितना लगा है कितनी उसकी net book value बाकी है पढ़ा तो होगा थोड़ा बहुत पढ़ा है depreciation उसके अंदर net book value कितनी बजग गई है और net book value के बाद आज कबाड़िया कितने पैसे देने वाले हैं उसको सारे rate पता होते हैं दुनिया जहां के उसको सबकी evaluation पता होती है तो मतलब कहने का इस relevant costing गंदर भी जो future cost निकाली जा लिए बच्चे वो free की निकलती है आपको इसके लिए बादा cost निकट करनी पड़ दी है तो क्या करती है company जो बड़ी बड़ी चीज होती है उसकी से relevant cost निकलवा दी बाकी अपनी तरह से assess कर लिए है अपनी तरह से value लगा दी और वोई customer को code कर दी है अब अगर आपका valuation बैतरी है तो आपको order मिल जाएगा और आपने हर चीज के लिए इतने बड़ा बड़ा के लिखे है कि या मेरे लिएस से 10 रुपे लेवर हमारी काम है अब यह तो बहुत पराने बिचारे गरीब लोगे है आज तो लगा रहा है पचास रुपे पर आरगे साब से काम हो रहा होगा तुमने उसको code करके लिख दी है पचास तो अगर कोई बहुत बड़ा order मिला है तो इसके लिए बेतर यह है कि आप पहले evaluation करवा लो rate पूछ लो याद यह वही वाली बात है तुम जो है अपने घर की construction करवाने जा रहे हो मैं अपनी आपको example हमारे एक दोस्त है वो हमारे घर की तरफी रहता है 120 yards बैंक में काम करता है credit control में मुझे बुला है कि मैं याद यह घर बनाना चारा हूँ तुम अपना जो है कोई ठेकेदार हो contractor उसको बेज देना मेरा जो घर बनाता है यह ने उसको बेज देना उसने उसको बुला भाई मेरे बाभी ground plus one बनाना है 120 yards डेमॉलिश कर गे तो बुला भाई पैसे बुला है मैंने का देख लो reliable बना है उसके आपके दूशे चैनल चराए देखो कभी भी इतना बड़ा फर्ग है आथा और यह तुमारे प्रैक्टिकली भी एक जरब आपके parents अगर आपको एक चीज के लिए दिया है हमेशे ऐसा नहीं हो सकता कि आपने एक iPhone जो है दो लाग बारा रादा जो ढ़ी लाग रुपए का iPhone आपके दोस्त बुला है आप मैं तुझे 25,000 रुपए का दिल बाद हूँ बहुत आप उसके साथ जा भी रहे हो चोरी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं ऐसे ही बात कर रहा हूँ पॉसिबल ही नहीं हो एक औरिजडल चीज आपको जो पागल है जो धाई लाग का ले रहा हूँ आप बड़े उसको अकल नहीं हो 25,000 रुपए का ले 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 आप बड़े उशार बने तो उसने यही कर रहा कि कांट्रेक्टर ने आके बुला नहीं नहीं मैं तो आपको बैतरीन सा ग्राउंड प्लैस वन क्याटू भी खड़ा कर दूंगा 30,000 रुपए मैं उसने का भाई अगर यह पूरी डेमॉलिश हो गया ना घर फिर हवा ही हवा आती रहेगी बुला नहीं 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 बंदा अच्छा यह है वो है मैं का इसका यह और यह हमारे इसलाम में भी आप तीसरे और चौते बंदे से भी एक वैलिवेशन ले लो उसने बुला भाई यह तो सबसे य तो भी भी बेवकूब नियेगा में एसलाल का काम कराएं हमारी फेभिली में मैंने का इसको भी चोड़ो अपने बाली को छो लो टीसरे बाली को ले करा हुँ नहीं नहीं पे चला गया गर तुडवा दिया, पूरा डेमोलोजी का, हवा ही हवा, पूरी हवा, फुरा अप्लॉड बना दिया, अब क्या हुआ जब आपने जाकर इसने क्या कर रहा है, इसको जो है, आइरन वगारा सरिया और जो है, सिमिंट दिलवाई, तो आके, जाइची बात है, पढ़ावा तो तुड़ा बहुत तो है, इसको भूला, तो पहले दिन की परचेजिंग में, जो पहले दिन की चीज, जो बुग करके आया, पंदरा या सतरा लाग रुपे का, पहले दिन ही निकलवा दिये, कॉंटेक्टर ने, अब इसको थोड़ा थोड़ा इसके तासुरा थोड़ा से ब आया हूं कि और आपको उसने किस पर भीज़े रेंट पर, यानि आपके 20,000 रुपे रेंट एक अलग शुरू हो गया, अब वो करना नहीं जाहिए और ना बोलना चाहिए, इतना ज्यादा पजल हो गया, इतना परिशान हो गया, डेफिनिली बैंकिंग के बंदा था, आया है, इतनी पोजिशन के खराब हो गया कि बुला है, तुम मेरा घर खरीद लो, यह जितना भी परावे ना, वो भाग गया है, कॉंट्रेक्टर, उसने प्लास्टर करा है, उसने प्लिंट नेवल डाला था, यार मैंने का कंस्रक्शन का हमारा भी एक तजर्बा है, तोड मैं जजबाती बुला, यार नहीं नहीं ले ले अब तू घर खरीद ले, इसकी वैल्यवेशन लगवा ले और यह घर तुम ले लो, मुझसे बुला है, तुम खरीद लो, मैं जजबाती लो, घर भी चले जाएगा, पूरी जिंद़ी रेंट पही रहता रहेगा, इसका एक यह है, कि एक पोशिन बना, पैसे तो है नहीं, एक पोशिन बेज दे, सेकिंड फ्लोर जैसा है, देखा होगा, आजकल पोशिन बिक जाते हैं, देखा होगा, जो पूरे कराची में एक वबा पहरी रही है, अब क्या करें, मैंने का इसको एक खरीदो, उससे एडवानस पैस बहुत ही जरूरी नहीं है, कि आप किसी के उपर इस तरह से रिलाए कर दो, यह वो ही डिसिशन मेकिंग है, और इसके उपर आपको इंप्लिमेंटेशन हमेशा सोच समझ के करनी चाहिए, बैरा ली आगे देखो, इसके अंदर, यह आपनों को स्टुट्ट्स हेडिंग माँ, कैपिटल इंवेस्ट्मेंट अप्रिजल के हेडिंग आ रही है, बैटा, इस चाहिए, बैटे बीडियो, बैकि आपन है, फिर आपको उनलाना हमेश्ट्ट के देखो, Capital Investment Appraisal के Heading दालो भाई चलो भाई देखो ये आपके बाद decision making के अंदर ही है ना chapter decision making के अंदर ही है capital investment appraisal थोड़ा सा calculation वाला ज्यादा काम है सबसे पहले बाद capital investment appraisal की जो पहली एडिंग दो जली विया है long term investment include जो आप long term investment करते हों उसके आगे सबसे आसानी है कि capital expenditure भी गुलता हो include the purchase of building machinery and equipment अच्छा interesting topic है समझने वाला है ये main courses आप पहले कर लो D or E कासानी हो जाएगी management will need to have estimate of initial investment future cost and revenues of project in order to make a long term decision interest is the amount of money which is invested earned over time simple interest is interest which earned in equal amount every year assuming no change in the interest rate in the interest rate